मीडिया बिल्कुल तल्वे चाट रहा है गंगा जमनी तहजीब को खतम करके आपास में मुसल्मान हिंदू को रणने का का मीडिया कर रही है नमस्कार आदाव दोस्तों माहिलाल मुहमा शेक पॉब्लिक चैनल से जैसे कि जानते हो कि आज के तारीक में मेडिया हर एक चीज में एहम रोल होती है मेडिया अगर चाहे तो पूरा देश तरक्की पर जा सकता है और मीडिया अगर चाहे तो पूरे देश की तरक्की जो है एकदम भंग कर सकता है मीडिया में इतनी ताकत है कि आप सोच भी नहीं सकते हो और ना उसे एत्बार कर सकते हो मीडिया का एक जो कुछ पत्रकार ऐसे है जो इसके वोजे से चैनल या एंकरिंग का नाम खराब है जैसे आणना गोसामी जैसे लोग जो है मीडिया के नाम पे एक धबा है इसी चीज़ को लेके अबू हासिमाजमी ने समाजवादी पाटी के अबू हासिमाजमी ने क्या कहा है और क्या उन्होंने सरकार को किस तरीके से लताड़ा है मैं आपको सुनाता हूँ कि उन्होंने क्या कहा है हमारे मुल्क में जब से बीजेपी की सरकार अधरणी मोदी जी की नेतूत में चल रही है मीडिया बिल्कुल तल्वे चाट रहा है और इस देश की गंगा जमनी तहजीब जो हजारों साल की है सिर्फ बीजेपी के इशारे पर मुस्लिम हिंदू करके इस गंगा जमनी तहजीब को खतम करके आपस में मुसल्मान हिंदू को लड़ाने के काम मीडिया कर रही है तब्लीगी जमात का मामिल आया बाद में कोट ने कहा कि इनको बली का बकरा बनाए कोई गलती इनके नहीं कई महीने तक ये अर्णब गोस्वामी जैसे लोग के बाद और जब कोट ने मान लिया कि जो कुछ कहा गया है तब्लीगी जमात के बारे इनको जलत है इनकी कोई गलती नहीं बलकि इन्हों ने अच्छा काम किया है उसके बाद इन्हों ने कभी दिखाया नीए इस चीज़ को पहले नफरत पहनाएंगे एक बार नहीं और कई बार लगातार नफरत पहनाएंगे और खास दोर से अर्णब गोस्वामी यह आदमी महारास्टा में रहकर के जिस तरह से सीफ मुनिस्टर को चैलेंज कर रहा था वो उद्धो वो संजय राओ शरत प्वार साथ शर्म लियाती इसको मुझे बहुत खुशी है कि उसकी ग्रिफदारी हुई है सजा मिलना चाहिए और ऐसे जितने पत्रकार हैं उन सब केस करके उनको ग्रिफदार किया जाए कि यह डिमोक्रेसी के चौते अस्थम है डिमोक्रेसी में सब को बोलने का अगर हक है अगर प्रेस वाली यह कह है कि इनको हक है बोलने का इनको ग्रिफदार नहीं होना चाहिए तो मैं इसे पूछता हूँ कि उतर पर देश में आज अगर योगी के खिलाफ यंदर मुदीजी के खिलाफ किसने एक बयान दिया तो उसको पकल के जेर में डाल दिया जा रहा है यानि सरकार की मुखर्फत क करना यह देश दो समढ़ते हैं तो यह मीडिया वाले चूप चूप क्यों बैठे हैं उसलों क्यों नहीं बोलते हैं कि मैं स्वागत करता हूं अर्णब गोस्वामी के जो गिल्फतारी हुई है और ऐसे लों को और गिल्फतारी की जाए ताकि इस देश में कम से कम मीडिया जो गरत ग्यानी कर रहे हैं और कहीं कहीं उस पर रोग लग सकते हैं यह उनका गुस्ता जायज है क्योंकि वाकहीं जो है मीडिया कहीं ना कहीं भरस्त वह चुका है कि मैलाल मुहमाद शेक फिर एक नहीं उसके साथ आजिर हूंगा जब तक के लिए खुदा अबिस